अज़ की इस वीडियो में फ्रेंड्स हम जो है एडिशन सब्ट्रेक्शन मुलिप्लिकेशन और डिविजन देखेंगे के हम अपने डबलू पील सॉफ्ट्टेर में अर्थमेटिकल ऑपरेशन जो हैं हमारे पास जो बेसिकली चार फिंडमेंटल्स हैं एडिशन सब्ट्रेक् सब्ट्राइक डिवाइड और मल्टिप्लाइग आपको मल्टिप्लाइग करा सकते हैं ठीक हैं तो यहां पर जो है इस वीडियो के स्टार्टिंग में ही मैं आपको कुछ चीजे बता रहा हूं मैं यहां पर इसकी रेंज बता रहा हूं और इसकी जो है इसके किस तरह इसको हम assign करते हैं यहां पर हम देखते हैं तो मैं help में जा रहा हूँ help में जाने के बाद PLC instructions and special register इसमें जाओंगा और यहां पर देख सकते हैं आप application instructions जो हमारे पास AI उसमें हमारे पास क्या है four fundamental operations of arithmetic इसको इंटर करते हैं हम यहां पर और यहां पर देखे हैं इसको बारी बारी आपको दिखाता हूँ add जब मैंने इसको खुला तो यह block आ गया है मेरे पास addition का इसमें क्या API याप्लिकेशन इंस्ट्रिक्शन नंबर है इसका 20 है इसका सबस्क्राइब मतलब जो इसको call कराने के लिए जो इसका block है वो हमारे डीए इस इस डाटा रिजिस्टर इस डाटा रिजिस्टर में हमारे पास additional जो रिजल्ट आएगा हमारा जो addition होगा as one or as two for example as one five and then as two is 10 तो 15 जो के रिजल्ट आएगा वो डी हमारे इस डाटा रिजिस्टर में store हो जाएगा ठीक है बैक पर जाता हूं इसी तरह सब्ट्रेक्शन में क्या है सब्ट्रेक्ट as one as two or d again here the data register ठीक है विचिस इस डाटा रिजिस्टर ठीक है जो सब्ट्रेक्शन का रिजल्ट होगा यह नहीं as one से जो वैल्यों सब्ट्रेक्ट होगी ठीक है as two सब्ट्रेक्ट होगा as one से और वो store होगा अगेन हमारा डी में विचिस दाटा रिजिस्टर इसके बाद मल्डिप्लिकेशन में क्या है mul s1 s2 and d d is again here the data register और दो value s1 s2 आपस में multiply होगी s1 और s2 ठीक है dividend जो है वो हमारा s1 है और divisor जो है हमारा वो s2 है और again जो भी result आएगा इस division का which will be stored in d which is our data register ठीक है तो यहां पर हम कुछ program बनाते है इसको मैं close कर लेता हूँ और यहां पर जो है मैं एक button लेता हूँ और हम इससे add करते हैं add for example मैं addition के लिए ले लेता हूँ add k10 और उसको इसको मैं add करता हूँ 10 की साथ and then इसको हम store करते है d0 में store करते हैं इसी तरह से मैं a call लेता हूँ ldx1 और यहां पर जो है मैं subtraction की command use करता हूँ subtraction के लिए मुझे क्या है use करना है मैं again इसके लिए जो है use करता हूँ k20 लेता हूँ और k10 इसको again हम store करते हैं d10 में इसके बाद जो है एक और x2 लेता हूँ और यहां पर मैं multiplication करवाता हूँ किन्द होगी multiplication करवाता हूँ मैं multiplication करवा देता हूँ यहां पर d0 और d10 ठीक है और divide कराते हैं हम यहां पर div इसकी कमांड है div और हम divide कराते हैं यहां पर k100 को k10 है और इसको store करा देते हैं यहां तो यह simple सा program है इसको जो है हम compile कर लेते हैं simulator on कर रहा हूँ मैंने physical PLC connect नहीं कर रही है इसको जो है online लेते हैं इसको run कर देते हैं तो बड़ा से समझा भी दूँ एक जिरो जो है मेरे पास push button वो मेरे पास addition के लिए है जब मैं इसको on करता हूँ set on करोंगा तो क्या हो रहा है मेरे पास 10 और 10 यानि 20 यह add हो जा रहे है आपस में store हो जा रहे मेरा d0 data register में के constant है यानि 10 obviously जो है एक constant number है तो इसको represent करने के लि पड़ता है which is indicating that this is the constant number and then again यह s1 था और यह s2 है जो मैंने आपको help में जाकर दिखायता है addition की command थी and this is our s1 this is s2 and this is our data register इसके बाद हमारे पास x1 को भी मैं ऑन करता हूं x1 में क्या है s1 हमारा 20 न क्या हो है 20 है और 10 20 में 10 में same 10 को माने is prize 10 और 10 यह soup काह पर अरहे देखर है और hey data ड को यह जिए रहा है मेरे बस आ यह आपकास yelled just me जो यहां पर शो हो रही है तो जब मैं मुल्डिप्लिकेशन की इस इंपुट के बटन को अन करूंगा तो मेरे पास क्या होगा 20 और 10 आपस में मुल्डिप्लाइ हो जाएंगे एंड लेट सी तर रिजल्ट 20 टैंज आर 200 तो टी 20 में मेरे पास जो वैल्यू आ रही है वो 200 के आ रही है यही तरह मैं डिवीजन में मैंने क्या कर रहा है जो मैं एक स्री में इसका बटन लिया है रहने 100 को 10 से डिवाइट करा दिया है इस कहौ आगे की वीडियो में मैं फ्लोटिंग पॉइंट को डिसकस करूंगा कि फ्लोटिंग पॉइंट में अगर हमें एडिशन और सफ्ट्रेक्शन यूज करना है या अगर हमारी पास कोई ऐसी एप्लिकेशन है जिसमें जैसे हम फॉरहन हैट देखना चाहते है या किसी चीज का तेंप्रेचर के इलावा हम किसी चीज की फोर्स किसी चीज की फिजिकल कोई भी मेजरमेंट हो जो फ्लोटिंग में है पॉइंट में है डैसिमल के इलावा भी ठीक है तो उसको हम किस तरह यहां पर जो है शो करा सकते हैं जार सी बात लिए टैन और टैन सिंपल ट्वेंटी फ्लोटिंग डेटा भी रीट कर सकते हैं और स्टोर करा सकते हैं किसी अपने डैटा रिजिस्टर में सो फिल वक के लिए इतना ही आगे की वीडियो का वेट करें और चैनल को सब्सक्राइब करें थैंक्यू